अपने पास ये मैथ का क्वेश्चन है जवाहर नवोदय में पूछा हुआ है सिक्स में 2023 में। पहला सवाल है forty five, sixty and seventy five के एलसीएम और एचसीएफ का योग बताओ। तो इनका एलसीएम जब हमने निकाला तो कितना आया 900, और इस तरह से जब हमने इनका एचसीएफ निकाला तो वो कितना आया 15। तो दोनों का योग हमसे पूछ रहा था, तो 900 में 15 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 915, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। दूसरा सवाल है एक सौ चालीस पॉइंट पचहत्तर इंटू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन किसके बराबर है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा one point four zero seven five, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि छः अंकों की सबसे बड़ी और पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या के बीच में क्या अंतर होगा। तो छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, छः बार नौ ऐसे लिख देना है, और पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, उसको पाँच बार ऐसे नौ लिख देना है। फिर इनका अंतर पूछ रहा है तो दोनों को घटा देंगे तो ये आंसर आ जाएगा, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि पाँच परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर से कितने वर्ष में बारह सौ रुपया अट्ठारह सौ रुपया हो जाएगा। तो हम जानते हैं फ्रेंड्स कि एस आई किसके बराबर होता है, ए माइनस पी के बराबर। तो प्रिंसिपल यहाँ बारह सौ है और अमाउंट कितना है अट्ठारह सौ है, तो ब्याज कितना निकल के आ जाएगा, दोनों को माइनस कर देंगे तो छः सौ रुपये आ जाएगा। और एस आई का एक फार्मूला और होता है P R T upon hundred, इसमें मान रखेंगे, मान रखने के बाद इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ से टाइम कितना निकल के आ जाएगा, टाइम निकल के आ जाएगा फ्रेंड्स दस वर्ष, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। फ्रेंड्स अगला सवाल है कि सात अंकों की सबसे बड़ी और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या के बीच क्या अंतर है। तो सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, हम उसको सात बार ऐसे नौ लिख देंगे, और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगी एक हज़ार। इनका अंतर पूछ रहा है, दोनों को घटा देंगे तो ये आंसर आएगा, ये किस में मैच कर रहा है ऑप्शन डी में, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि ज़ीरो पॉइंट नाइन को डिवाइड करना है zero point three into zero point three से, तो हम क्या करेंगे zero point three into zero point three जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। फिर हम जब ज़ीरो पॉइंट नाइन को ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन से भाग देंगे तो ऊपर नीचे हमने सौ से गुणा कर दिया, तो एक ज़ीरो से ये पॉइंट हटा, एक ज़ीरो और बचा था तो ये पूरा नाइन्टी हो गया, और यहाँ दो अंक छोड़ के पॉइंट था तो ये दो ज़ीरो से ये दो अंक हट गया, तो ये यहाँ कितना बचा नाइन। तो जब नब्बे को नौ से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा दस, यानी ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है कि आठ मीटर लंबी, छः मीटर ऊंची और बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मोटी दीवार के लिए कितने ईंटों की ज़रूरत होगी यदि प्रत्येक ईंट की माप पच्चीस centimetre into eleven point two five centimetre into six centimetre है। तो इसका एक फार्मूला होता है कि अगर हमें ईंटों की संख्या निकालनी है तो हम क्या करेंगे, दीवार की जो माप है उससे हम ईंट की माप से क्या कर देंगे, भाग दे देंगे। और एक बात ध्यान देना है आपको, कोई जो यूनिट है वो सबकी सेम होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे सारी चीज़ सेंटीमीटर में है तो दीवार की जो माप है वो भी सबको सेंटीमीटर में रखना है। तो यहाँ पे आठ मीटर था तो आठ मीटर में कितना सेंटीमीटर हो जाएगा आठ सौ। बाकी ऊंचाई कितनी थी छः मीटर थी, तो छः मीटर में कितना सेंटीमीटर हो जाएगा छः सौ। बाकी जो मोटाई था बाईस पॉइंट पाँच वो तो सेंटीमीटर में पहले से था।
बटे कर देना है हमें ईंट की माप से। तो ईंट का जो माप है वो तो पहले से हमको सेंटीमीटर में दिया गया है, तो उससे भाग दे देना है। इसको जब हम काटेंगे फ्रेंड्स तो ये कितना आ जाएगा, चौंसठ सौ, यानी ईंटों की संख्या कितनी निकल के आएगी, चौंसठ सौ, यानी ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है कि यदि पंद्रह माइनस पंद्रह भागे पंद्रह गुणे छः बराबर एक्स है तो एक्स का मान बताओ। तो बोर्ड मास के हिसाब से पहले क्या सॉल्व होता है, पहले डिवीज़न सॉल्व होता है। तो पंद्रह भागे पंद्रह कितना हो जाएगा, एक। उसके बाद क्या सॉल्व होगा, उसके बाद सॉल्व होगा मल्टीप्लिकेशन, यानी छः के कितना हो जाएगा, छः। तो क्या बचा, पंद्रह माइनस छः, पंद्रह में से छः जाएगा तो नौ हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। हमारा अगला सवाल है तीन बटे आठ भागे पाँच बटे तीन माइनस एक बटे छः प्लस पाँच बटे आठ किसके बराबर है। तो बोर्ड पहले ब्रैकेट को सॉल्व करता हूँ, क्योंकि पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा फिर डिवीज़न। तो जब ब्रैकेट के अंदर को मैंने सॉल्व किया तो कितना आया, नौ बटे छः। अब उसके बाद ब्रैकेट के बाद क्या सॉल्व होगा, डिवीज़न। इसको जब मैंने सॉल्व किया तो ये नौ बटे छः को मैं गुणा करके छः बटे नौ कर सकता हूँ। इसको काटने के बाद कितना आया, एक बटे चार। फिर उसमें मैंने जब पाँच बटे आठ को ऐड कर दिया तो कितना आ गया, सात बटे आठ, यानी ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है कि 640 के अभाज्य गुणनखंड कौन से हैं, तो इन चारों में से कौन सा है वो आपको बताना है। तो वैसे अभाज्य क्या होता है कि ऐसी संख्या जिसका खुद और एक के अलावा कोई और फैक्टर ना हो। तो ऐसे यहाँ पे जितने ऑप्शन हैं वो तो सब तो अभाज्य में लिखे गए हैं, लेकिन उनका मान जब मैंने चेक किया तो हम देखते हैं कि जो पहला ऑप्शन है उसको जब मैंने सॉल्व किया तो कितना आया, 160। दूसरे को सॉल्व किया तो 320 आया, तीसरे को सॉल्व किया तो 800 आया और चौथे को सॉल्व किया तो 640 आया। तो इस हिसाब से इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। और इसमें जितने हर एक फैक्टर हैं वो सब कुछ क्या है, अभाज्य हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो इसको लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।